सो गाइज आज हम आपको बताएंगे कि आप phonepe से transaction history को कैसे डिलीट कर सकते हो। तो दोस्तों, जब भी आप phonepe से किसी को पैसे ट्रांसफ़र करते हैं या फिर phonepe से कहीं पर कुछ बाय करते हैं, यानी कि आप phonepe में जो भी ट्रांजैक्शन करते हैं वो सारा transaction history यहाँ पर आपको दिखता है। सो गाइज आप अपनी transaction history को कैसे डिलीट कर सकते हो, चलिए दोस्तों हम आपको वीडियो में बताते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो गाइज इसके लिए सिंपली आप phonepe को ओपन करेंगे और यहाँ पर दोस्तों अपनी phonepe की transaction history को डिलीट करने के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्वेश्चन मार्क का, ये देख सकते हो। आपको यहाँ पे क्वेश्चन मार्क वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा इसके लिए, राइट। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोफाइल पेमेंट्स का, ये देख सकते हो, ये वाला है ना। सो गाइज यहाँ पर आप प्रोफाइल पेमेंट्स वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे, ओके। सो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा माई phonepe प्रोफाइल का, ये देख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों आपको माई phonepe प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा और गाइज जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद में इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा माई phonepe अकाउंट डिटेल्स का, ये देख सकते हो। सो ये वाला, सो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। गाइज जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चेंजिंग और डिलीटिंग डिटेल्स का, ये देख सकते हो, राइट। सो आपको इस वाले ऑप्शन पे टच कर देना होगा। सो गाइज अभी यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा can I delete all my payments details on phonepe, ये आप देख सकते हो, ये वाला ऑप्शन आपको मिलेगा, राइट। सो सिंपली गाइज आपको इस वाले ऑप्शन पे टच कर देना होगा। जैसा आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर लिख कर आ जाएगा, आप पढ़ दो। गाइज यहाँ पर साफो साफ ये लिखा हुआ है, as per RBI guidelines user of any payment app can not be allowed to delete their payment details from the app. So guys यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि आरबीआई के अनुसार आप यहाँ पर phonepe में अपनी transaction history को डिलीट नहीं कर सकते हो, यानी कि आप phonepe में जो भी पेमेंट वगैरह करते हो वो पेमेंट डिटेल्स आप phonepe से डिलीट नहीं कर पाओगे। सो यहाँ पर आपको कोई भी गाइज इसके आगे ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। यहाँ पे साफो साफ phonepe ने कह दिया है कि phonepe से आप transaction history को डिलीट नहीं कर सकते हो। सो मेरे कहने का मतलब यह है कि phonepe से आप transaction history को डिलीट नहीं कर सकते हो। सो गाइज I hope आप लोग समझ गए होंगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद आप तक सही जानकारी पहुंचाना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, अब तक के लिए जय हिंद जय भारत।